नमस्कार। आज हम हिंदी भाषा में हिंदी केंद्रित विषय के जो ग्यारहवीं कक्षा के लिए पुस्तक है, उसमें स्पीति में बारिश नामक पाठ जो छठे नंबर पर आता है, उस पाठ की आज हम चर्चा करेंगे। और आज की चर्चा में हम यह जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसे जो पाठ हैं जो हमें साहित्य के विषयों से अलग विषयों की ओर लेकर के जाते हैं, वो पाठ हमारे जीवन को कौन सी नई सोच से भर सकते हैं। इस पाठ के लेखक हैं कृष्णनाथ। कृष्णनाथ बनारस के रहने वाले थे और उस उनका जो जन्म है 1934 ईस्वी में हुआ था। कृष्णनाथ जी एक बहुत अच्छे अध्यापक के रूप में भी जाने जाते हैं। बनारस के काशी विद्यापीठ में वो अंग्रेजी साहित्य के प्राध्यापक भी थे। उन्होंने बहुत सारी पुस्तकें लिखी, लद्दाख में राग विराग, किन्नर धर्मलोक, स्पीति में बारिश, पृथ्वी परिक्रमा, हिमाल यात्रा, अरुणाचल यात्रा, बौद्ध निबंधावली और हिंदी और अंग्रेजी में अनेक पुस्तकों का संपादन किया और उन्हें लोहिया सम्मान से सम्मानित भी किया गया। सन 2016 में उनकी मृत्यु हुई। ये जीवन जो है, ये जीवन विविध यात्राओं से भरा हुआ जीवन रहा उनका, जिसमें उन्होंने अनेक स्थानों की यात्रा की। उनके भीतर की जो सृजनात्मकता है वो उन्हें मजबूर करती रही कि वो नए-नए क्षेत्रों को देखें, उस उधर जाएं और उधर आकर के अपने अनुभवों को उस स्थान के अनुभवों के साथ जोड़ें और एक ऐसा परिदृश्य प्रस्तुत करें जिसे हम पहले से नहीं जानते हैं। इसलिए उनके यात्रा वृत्तांत जो है एक विशेष महत्व रखते हैं। उनके व्यक्तित्व के कई पहलू हैं। उन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय से अर्थशास्त्र में एमए किया। उसके बाद वो समाजवादी आंदोलनों से जुड़े रहे, बौद्ध धर्म की ओर उनका विशेष झुकाव हुआ और अर्थशास्त्र के ही प्रोफेसर के रूप में वो काशी विद्यापीठ में रहे। अंग्रेजी की दो बड़ी मशहूर पत्रिकाएं रहीं, जो मैनकाइंड एक उसमें से प्रमुख पत्रिका है, उसका उन्होंने संपादन किया। साथ ही हिंदी के साहित्य में चर्चित पत्रिका कल्पना का भी संपादन कृष्णनाथ जी द्वारा किया गया। बाद में इन सारे उपक्रमों से निकलते हुए वे यात्राओं की ओर उनकी सृजनात्मकता उन्हें ले गई। शायद वो जो कर रहे थे उससे उनका सं, उन्हें संतोष नहीं हो रहा था और वो उससे आगे भी और कुछ करना चाहते थे, कुछ दूसरे ढंग से इस ज़िंदगी को देखना चाहते थे। तो उनके ऊपर जो नागार्जुन बौद्ध धर्म के प्रसिद्ध दार्शनिक हैं, उनका विशेष प्रभाव रहा। राहुल संकीर्त्यायन का भी एक एक असर हम देख सकते हैं। वज्र वज्रयानी जो बौद्ध परंपरा है उसमें लंबी यात्राओं की चर्चा मिलती है, तो कृष्णनाथ भी ऐसे ही वज्रयानी बौद्ध साधुओं की तरह वो निकल पड़ते थे और ऐसे भूदृश्यों की ओर जाते थे जो सामान्यतः हमारे पर्यटन के की दिलचस्पी के विषय नहीं होते हैं। यानी कि वो इन उन क्षेत्रों की ओर जाते थे जहाँ पर सामान्यतः हम नहीं जाते हैं, एक पर्यटक के रूप में नहीं जाते हैं। इसलिए जो वो यात्रा वृत्तांत लिख रहे थे उसमें इतिहास भी है, उसमें भाषा का सौंदर्य है, उस उसमें पुराण है और एक वो मिथकों का भी संसार उसमें ले आते हैं। जब इस प्रकार से उनके यात्रा वृत्तांत आते हैं तो पाठक मानो उनके साथ साथ यात्रा करते हैं। वे लोग जो इन स्थानों की पहले से यात्रा कर चुके होते हैं वो भी उन यात्रा वृत्तांतों में कुछ नया पाते थे। उन्हें लगता था कि वो ये दृश्य, ये एंगल, ये ये तरीका वो शायद देखने से चूक गए उन स्थानों की यात्रा करने के बाद भी। तो एक प्रकार से वो संपूर्ण रूप से यात्रा में अपने पाठक को शामिल कर लेते थे। यात्रा वृत्तांत एक नई विधा है। हिंदी साहित्य में अगर हम देखें तो यात्रा वृत्तांत जो है आधुनिक युग में ही हमारे यहाँ शुरुआत होती है। अब क्या है कि यात्रा वृत्तांत जब हम करते हैं तो इसमें स्थान, दृश्य, प्रदेश, इनका वर्णन जो है वो महत्वपूर्ण होता है। जो यात्री है वह यात्री अपने साहित्य में संवेदनशील होने के बाद भी वो एक तरह से निरपेक्ष होता है, तटस्थ होता है। और अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो क्या होगा? ऐसा नहीं करेगा तो विषय की तुलना में व्यक्तित्व प्रमुख हो जाएगा। यात्रा में विषय का महत्व, यानी कि जिस स्थान की यात्रा की गई है, यानी कि कोई भी अगर मंदिर मस्जिद है, कोई वहाँ ऐतिहासिक स्थल है, कोई नदी है, पहाड़ है, संग्रहालय है, तो उनको जो है वो महत्वपूर्ण बनाते हैं, उसको सजीव बना करके उभारा जाता है। और जो यायावर है उसका कर्तव्य यही होता है कि वो अपने व्यक्तित्व को दबा करके विषय को प्रमुखता से प्रस्तुत करता है, और अगर नहीं करेंगे तो ये आत्मचरित में वो बदल जाता है। तो यात्रा वृत्तांत में बड़ा एक नाजुक सा संतुलन कायम करना होता है। ये होते तो संस्मरण के रूप में ही है, रेखा चित्र का भी गुण होता है, क्योंकि आप जिसके बारे में बता रहे हैं उसके हर पक्ष को उजागर करना लेखक का दायित्व है। तो जितना ही अच्छा रेखा चित्र खींचेगा उतना ही बेहतर यात्रा वृत्तांत का निर्माण हो सकेगा। तो जहाँ की वो यात्रा करते हैं उसके ऐतिहासिक, भौगोलिक और सांस्कृतिक विशेषताओं से पाठक को परिचित कराते हैं। अब ये वर्णनात्मक निबंध और संस्मरण उनके भी कुछ पक्ष को अपने साथ समाहित करके चलता है। तो यात्रा वृत्तांत जो है वो यात्रा के प्रति पाठक के मन में रुचि पैदा करता है। उस स्थान की जानकारी होती है, खोजी प्रवृत्ति विकसित होती है, उसके ऐतिहासिक महत्व से हम परिचित होते हैं, कठिनाइयों का कैसे सामना करना होगा ये भी जानते हैं। लेकिन उसके साथ वो आगे बढ़ता है और वो उस स्थान को उस तरीके से जीना चाहता है जैसा कि लेखक जो है जी करके उसे बता रहा है। और यही हमारे अध्ययन के प्रमुख बिंदु के रूप में होना चाहिए कि हम इन यात्राओं से क्या सीखते हैं। यात्रा वृत्तांत जब आधुनिक रूप से हिंदी गद्य, आधुनिक हिंदी गद्य में एक विधा के रूप में आई आई तो सबसे पहले भारतेंदु हरिश्चंद्र का एक लेख जिस जो है वो हम मान सकते हैं कि हिंदी में शुरुआती यात्रा वृत्तांत है, सरयू पार की यात्रा, फिर लखनऊ की यात्रा, और बालकृष्ण भट्ट जो उनके सहयोगी लेखक थे बाद में, उन्होंने गया यात्रा लिख करके यात्रा वृत्तांत की शुरुआत होती है। राहुल सांकृत्यायन ने मेरी चीन यात्रा, फिर बाद में भगवत शरण उपाध्याय ने वो दुनिया सागर की लहरों पर, अज्ञेय की बड़ी चर्चित पुस्तक आई अरे यावर रहेगा याद, और निर्मल वर्मा की एक पुस्तक है चीड़ों पर चांदनी। तो इसमें जो है देश दुनिया के बारे में अलग-अलग अनुभवों से पाठक परिचित होते गए और इस विधा को बहुत पसंद किया जाने लगा। राम वृक्ष बेनीपुरी का नाम आता है जिसमें पाँवों में पंख बांध कर उनकी रचना का नाम है और वो काफ़ी चर्चित हुई। अज्ञेय जो हिंदी के एक महत्वपूर्ण लेखक हैं, उन्होंने जय जानकी जीवन यात्रा नाम से बिहार और नेपाल में एक सहयोगी लेखकों के साथ यात्रा वृत्तांत लिखने का एक प्रयास किया। तो ये एक अलग ढंग का सहयोगी यात्रा वृत्तांत का प्रयास था। इसके अलावा एक और लेखक हैं प्रभाकर द्विवेदी, उनकी भी रचनाएं बहुत पसंद की जाती हैं यात्रा वृत्तांत के रूप में। और इस पाठ के जो लेखक हैं कृष्णनाथ, उन्होंने इस विधा को एक मर्मस्पर्शी विधा के रूप में विकसित किया। जब कृष्णनाथ ने इस विधा को अपनाया तो उनके भीतर एक सृजन की इच्छा मौजूद थी, वो तड़प मौजूद थी, जो कविता कहानी से शायद पूरी नहीं हो पा रही थी। तो उनके भीतर के सृजन के आकांक्षी व्यक्ति व्यक्तित्व ने यायावरी को एक नया आयाम दिया और वो लंबी लंबी यात्राओं पर निकल पड़े। जब उन्होंने इन यात्राओं को शब्दों में बांधना शुरू किया तो ये विधा जो है एक विलक्षण विधा के रूप में सामने आई। इस पाठ के लेखक कृष्णनाथ जहाँ की भी यात्रा करते हैं, वहाँ वो केवल पर्यटक के रूप में नहीं जाते हैं, बल्कि एक तत्ववेत्ता की तरह वहाँ का अध्ययन करते हैं। और यह अध्ययन शुष्क नहीं होता है, बल्कि उस स्थान विशेष से जुड़ी हुई स्मृतियों को वो उधेड़ते हैं। वो स्मृतियाँ जो इतिहास के प्रवाह में स्थानीय होकर के रह गई हैं, लेकिन जिनका भारतीय लोकमानस से गहरा रिश्ता है। पहाड़ के किसी छोटे बड़े शिखर पर बैठी हुई, दुबकी हुई वो स्मृतियाँ मानो कृष्णनाथ के बहाने से वो इस भारतीय जनता के साथ अपना संवाद स्थापित करती हैं और यही उनके यात्रा वृत्तांत की सबसे बड़ी विशेषता है। स्पीति में बारिश एक यात्रा वृत्तांत है। स्पीति हिमाचल के मध्य में स्थित एक स्थान है। यह अपनी भौगोलिक और प्राकृतिक विशेषताओं के कारण अन्य पर्वतीय स्थानों से अलग है। क्यों? क्योंकि यहाँ की जनसंख्या, ऋतु, फल, पौधे, जलवायु, भूगोल, ये सब जो वर्णित है, ये लगभग अन्य पहाड़ी जो पर्यटक स्थल हैं उनसे वो मेल नहीं खाते हैं। दुर्गम स्पीति में रहने वाले जो लोग हैं उनका जीवन कठिनाई से भरा हुआ है, वहाँ पर पहुँचना मुश्किल है। तो लेकिन जब कोई युवा, कोई व्यक्ति वहाँ पहुँचता है तो वहाँ के लोग उसका एक स्वागत भी करते हैं, क्योंकि वो एक परिवर्तन की लहर वहाँ पर लेकर के आता है। जीवन अभाव में एक रास्ता हुआ है, बाहर की कोई भी हलचल आकर के उस एक रास्ता को भंग करती है और जीवन का संचार करती है। अब वहाँ की जो जनसंख्या है वो एकदम विरल है, तो उसको भी एक समझने की ज़रूरत है कि इस दुर्गम प्रदेश में जो लोग रह रहे हैं वो कैसे रह रहे हैं, उनके जीवन की क्या कठिनाइयाँ हैं। स्पीति हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले की एक तहसील है। यहाँ पर एक ये कोई आकस्मिक नहीं है कि वहाँ लोग कम जाते हैं, क्योंकि चारों ओर ऊंचे ऊंचे दर्रे हैं और इसके कारण से इतिहास में भी वहाँ पर जाने वाले लोगों की संख्या कम रही है।
और इसी कारण से वहाँ संचार के साधन भी नहीं रहे। अब कुछ सुधार हुआ है, जहाँ भारत के हर हिस्से में संचार के साधन पहुँच रहे हैं तो वहाँ भी पहुँच रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर हिस्सा वहाँ का वो जो है वो रिमोट से मानो संचालित होता है। कोई कोई सीधी सरकार की भी पहुँच नहीं होती है। पुराने समय में भी जब केलंग और खाजा के बीच में कोई समस्या होती थी तो अंग्रेजी शासन में तो हरकारे जाते थे। बाद के समय में आज़ाद भारत में भी वायरलेस सेट का ही सहारा होता था और शासन की कोई सीधी पकड़ उन इलाकों में नहीं बन पाती थी। अब ये पता भी नहीं चलता था कि वहाँ हो क्या रहा है। इसीलिए प्राचीन काल में स्पीति जो है वो भारतीय जो शासन है उसमें बहुत महत्व की जो है जगह नहीं मानी जाती थी और इसलिए उनका एक अलग वहाँ का तरीका चलता रहा। मध्य युग में जो है लद्दाख मंडल, फिर कभी कश्मीर मंडल, फिर बुलशर मंडल, कभी कुल्लू मंडल, कभी ब्रिटिश भारत के तहत जो है ये अलग-अलग मंडलों में इसका शासन समाहित रहा। और लेकिन वहाँ का जो स्थानीय शासन है वो बाहरी जो एक डोर है उसको छोड़ दें तो उससे वो अलग रहा, वो अपने आप में स्वायत्त शासन के रूप में चलता रहा। और क्यों? क्योंकि वो दुर्गम है। भूगोल ने इसको स्वायत्त बना दिया और भूगोल के कारण ही इसके कष्ट भी बने हुए रहते हैं और कोई भी शासन इसके कष्टों को दूर करने में शायद समर्थ नहीं हो पा रहा था। जब राजाओं का कोई हरकारा आता था तो आने जाने में ही छः महीने लग जाते थे और इसलिए जब कोई आक्रमण होता था, जैसे जोरावर सिंह एक आया, तो उसके कारण से वो चारों ओर जो है वो वहाँ दहशत फैल गई, क्योंकि बाहरी कोई आता नहीं है। और जब कोई बाहरी आक्रमण आए तो वहाँ के लोग उससे बचने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उनकी प्रवृत्ति बड़ी शांत रहती है, उनके जीवन में ज़्यादा हलचल नहीं है, ज़्यादा संघर्ष उस रूप में नहीं है कि कोई दूसरी सभ्यताओं से वो संघर्ष कर रहे हैं। तो इसलिए जोरावर सिंह के आक्रमण में भी वो एक तरह से आंखें बंद करके और वो बैठ गए, वो उससे लड़ने की उन्होंने कोशिश नहीं की। और जब वो चला गया, क्योंकि सारे लोग अपना घर छोड़ करके भाग गए थे, और भागने के के कारण से उसको एकदम से खुली छूट मिल गई। वो आया और उसने उस पूरे इलाके को लूटा, जो बौद्ध विहार थे उनको लूटा। और यह एक अप्रत्यकर घटना जो है स्पीति के इतिहास में हो गई। लेकिन वो अपने लिए इसी तरीके से सुरक्षा ढूंढ रहे थे, क्योंकि लड़ना भिड़ना शायद स्पीति के लोगों के स्वभाव में शामिल नहीं है। और आज के समय में जहाँ पर हर व्यक्ति हिंसक है, ये एक महत्वपूर्ण संदेश है हमारी मानवता के लिए। अब जो इतने कम लोग वहाँ होते हैं, क्यों? तो लेखक तो ये कहते हैं कि मैं तो इस बात से आश्चर्यचकित हूँ कि इतने लोग भी रहते कैसे हैं। तो मैंने जब स्पीति की विपता बताई तो लोगों ने यही पूछा, आखिर तब लोग वहाँ रहते क्यों हैं? आठ नौ महीने तो शेष दुनिया से कटे रहते हैं और ठंड में ठिठुर रहे होते हैं, सिर्फ एक फसल उगाते हैं, लकड़ी भी नहीं है कि घर को गर्म रखें, क्योंकि वो इलाका ज़्यादातर पठारी है, वहाँ पर पेड़ पौधे भी बहुत कम पाए जाते हैं। तो फिर भी वो वृत्ति नहीं है, फिर कैसे रहते हैं? तो अपने धर्म की रक्षा के लिए रहते हैं क्या? अपने जन्मभूमि के ममत्व के कारण रहते हैं क्या? या इस मजबूरी में रहते हैं कि कहीं और नहीं जा सकते? तो लेखक इन सारे प्रश्नों पर विचार करके और पाठक के मन में सवाल खड़े करता है। जब आप पाठ को पढ़ते हैं, पाठ में जाते हैं, तो ये सवाल धीरे-धीरे लेखक आपके मन में डालता जाता है कि वहाँ के लोगों के जीवन के बारे में जो विद्यार्थी है वो सोचे, जो पाठक है वो सोचे कि आखिर वहाँ के लोग इतने कष्ट में भी वहाँ पर क्यों रहते हैं। आजकल हम थोड़ा सा कष्ट नहीं बर्दाश्त करते हैं, वो पीढ़ियों से उस, उस अभाव की ज़िंदगी। अब अभाव भी एक ऐसा शब्द है जो हम अपने संदर्भों से समझते हैं। जो वस्तु मेरे लिए अभाव है शायद किसी दूसरे के लिए नहीं हो। तो वहाँ के लोग वाकई क्यों उन स्थितियों में जी रहे हैं, लेखक यह सवाल हमारे मन में खड़ा करता है और वो कहता है कि मैं तो इतना देखता हूँ कि यहाँ रह रहे हैं, इसलिए रह रहे हैं और कोई तर्क नहीं है। तर्क से हम किसी चीज़ को भले सिद्ध कर सकें, स्पीति में रहने को नहीं सिद्ध कर सकते, लेकिन तर्क का इतना मोह क्यों करना? ज़्यादा करके संसार और निर्वाण अतर्क है, तर्क से परे है। तो लेखक इस, इस तरीके से उनके वहाँ रहने को तर्क से परे मानता है। शिव का अट्टहास नहीं, हिम का आर्तनाद है। लेखक लिखते हैं, पहाड़ के शिखरों पर जो बर्फ जमी होती है उसे शिव की तेज हंसी का कारण माना जाता है, परंतु स्पीति में यह मान्यता लागू नहीं होती। यहाँ बर्फ कष्टों का प्रतीक है। जीवन में इतने अभाव हैं कि यहाँ दर्द के सिवाय कुछ भी नहीं है। यही चीख पुकार दर्द बर्फ के रूप में जमा हो गया है। तो ये कथा जो है पहाड़ों की व्यथा की कथा है। लेखक कृष्णनाथ मानते हैं कि स्पीति की व्यथा की कथा को पहाड़ की ऊंचाई के आंकड़ों में नहीं बताया जा सकता, न ही इसे सुंदरता को इंच में मापने के जो अभ्यासी हैं उनको समझाया जा सकता है।
जो लोग पहाड़ों के बारे में उत्सुक होते हैं उनको यह ज़रूर जानना चाहिए कि स्पीति हिमालय के मध्य भाग में स्थित है। हम ज़्यादातर लेखक बहुत व्यंग्यात्मक लहजे में कहते हैं कि जो स्केटिंग या सौंदर्य प्रतियोगिता या आइसक्रीम वगैरह की जो बातें करते हैं, छोले भटूरे का कुल्लू मनाली, शिमला, मसूरी, नैनीताल, श्रीनगर, ये सब हिमालय नहीं है। ये सब हिमालय के तलहटी के हिस्से हैं, हिमालय का तलुआ है। तो ये जो स्पीति का जो क्षेत्र है वो असली हिमालय, हिमालय के बीचों बीच बसा हुआ जो क्षेत्र है वो क्षेत्र है। अब स्पीति की एक खास बात है इतिहास में, जब हम भारत के इतिहास को देखते हैं तो एक स्पीति रेगुलेशन की चर्चा हमें मिलती है। लेखक ने भी इसका जिक्र किया है कि 1873 ईस्वी में ब्रिटिश सरकार के समय में एक स्पीति रेगुलेशन नामक कानून पारित किया गया और इस कानून के द्वारा लाहौल और स्पीति को विशेष दर्जा दिया गया। और यहाँ पर जो ब्रिटिश कानून थे, जो दूसरे कानून जो पूरे देश में लागू होते थे, वो यहाँ पर लागू नहीं होने की बात इस कानून में रखी गई। साथ ही जो स्थानीय जो मुखिया होते हैं, नोनो, वो एक तरह से रिप्रेजेंटेटिव का काम कर रहे थे उस समय, तो उनको जो है स्थानीय शासन के सारे अधिकार दे दिए गए। वही मालगुजारी इकट्ठा करते थे, फौजदारी के छोटे-मोटे मुकदमों का फैसला भी वही करते थे और बहुत बड़े जो मामले होते थे वही कमिश्नर तक भेजे जाते थे। तो वहाँ पर जो घटनाएं हुई, चूँकि स्थानीय ही शासन था, बाहरी दुनिया से कटा हुआ क्षेत्र था, तो ज़्यादातर इतिहास में वहाँ की घटनाएं दर्ज नहीं हो पाई हैं, क्योंकि जो लोग बाहरी लोग हैं उनको वहाँ जाने के लिए ऊंचे-ऊंचे दर्रों से और कठिन रास्तों से गुजरना पड़ता है। यहाँ साल में 8-9 महीने बर्फ़ रहती है और बारिश बहुत कम होती है। असल में इस पाठ का जो शीर्षक है वो इसी बात से लिया गया है कि स्पीति में बारिश का होना एक बड़ी घटना है। <clears throat> तो जब लेखक स्पीति की यात्रा कर रहा था, वहाँ जो मौसम है एकाएक बदल गया और बारिश हो गई। तो जब बारिश हुई तो स्थानीय लोगों ने लेखक का हर्षित होकर के स्वागत किया और उन, उन्हें लगा कि इस व्यक्ति के आने से शायद यह ऐसा संयोग घटित हुआ कि यहाँ बारिश हो गई। तो लेखक ने उस अनुभव को भी दर्ज किया हुआ है जब वो वहाँ पहाड़ों में गया तो जाने पर क्या अनुभव हुआ, इसको लिखते हुए कहते हैं कि मैं ऊंचाई के माप के चक्कर में नहीं हूँ, न इनसे होड़ लगाने के पक्ष में हूँ। वह एक बार लोसर में जो कर लिया सो बस है। इन ऊंचाइयों से होड़ लगाना मृत्यु है। हाँ, कभी-कभी उनका मान मर्दन करना मर्द और औरत की शान है। मैं सोचता हूँ कि देश और दुनिया के मैदानों से और पहाड़ों से युवक युवतियाँ आएं और पहले तो स्वयं अपने अहंकार को गलाएं, फिर इन चोटियों के अहंकार को चूर करें, उस आनंद का अनुभव करें जो साहस और कुवत से यौवन में ही प्राप्त होता है। अहंकार का ही मामला नहीं है, ये माने कि चोटियां बूढ़े लामाओं के जाप से उदास हो गई हैं। युवक युवतियां किलोल करें तो यह भी हर्षित हों। अभी तो इन पर स्पीति का आर्तनाद जमा हुआ है, वह इस युवा अट्टहास की गर्मी से कुछ तो पिघले, वह यह एक युवा निमंत्रण है। तो लेखक वहाँ पर जब जाता है तो वहाँ की जो शांत जो पूरी की पूरी स्थिति है, सामाजिक जो जो वहाँ का माहौल है उसको देखता है, चोटियों को देखता है और वो इस जड़ता को तोड़ने के उपाय सोचता है। और युवा मन हमेशा जो परंपरा की भी जड़ता है उसको तोड़ने का काम करते हैं। माने की चोटियां क्यों कहा? तो जो बौद्ध मंत्र हैं, एक बीज मंत्र के रूप में जाना जाता है और कहते हैं ओम मणि पद्मे हुम। तो यह एक ध्वनि मंत्र है जो ध्यान साधना के लिए प्रयुक्त होता है। बोधिसत्व आर अवलोकितेश्वर ने इस मंत्र का सबसे पहले उच्चारण किया था। इसके उच्चारण से करुणा की उत्पत्ति होती है। तो इस मंत्र को संक्षेप में माने कहते हैं। तो इन चोटियों का नाम भी उसी मंत्र के नाम पर माने की चोटियां, माने चोटियां भी कहा गया है। तो ये क्योंकि अब क्यों माने कहा गया कि वहाँ पर बौद्ध भिक्षुक बहुत बड़ी संख्या में रहते हैं और वो हमेशा इन्हीं मंत्रों का जाप करते हैं। तो माने मंत्रों का जाप करने के कारण उन चोटियों को भी जो इन माने मंत्रों से गूंजती रहती हैं, माने कहा गया। तो लेखक कहता है कि माने की चोटियां बूढ़े लामाओं के द्वारा जाप किए गए मंत्रों के कारण उदास प्रतीत हो रही हैं। तो जब यहाँ पर युवक युवती आएंगे, वो एक अलग ध्वनि, किलोल की ध्वनि निकालेंगे, तो शायद यहाँ भी जीवन का नए ढंग से संचार होगा। स्पीति में बारिश कभी-कभी होती है और वर्षा ऋतु जो है वो इस प्रकार से बहुत थोड़ी देर के लिए होती है कि वहाँ मन की साध पूरी नहीं हो पाती। धरती हमेशा सूखी, बंध्या और ठंडी रहती है। तो इस कारण से वहाँ फसलें भी कम होती हैं, साल में एक ही फसल होती है। दो किस्म का जौ हो गया, गेहूं है, मटर है, सरसों है, तो ज़्यादा विविधता नहीं है फसलों में। और सिंचाई के साधन भी कम होते हैं, जो पहाड़ से आने वाले नाले हैं या उनके ऊपर कुल बनाए जाते हैं तो उनसे थोड़ी बहुत सिंचाई का काम लिया जाता है। और नालियाँ भी हैं जो पहाड़ के किनारे दूर दूर तक जो है फैली हुई होती हैं, चली जाती हैं। स्पीति नदी का तट इतना चौड़ा है कि उसका पानी किसी काम का नहीं होगा क्योंकि खेत बहुत दूर पड़ जाते हैं। तो ऐसे में भूमि तो बहुत है जिससे खेती के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पानी की सुविधा नहीं होने से वहाँ पर खेती का ज़्यादा प्रसार नहीं हो पाता है और पानी का कोई दूसरा स्रोत मौजूद नहीं है। वर्षा का जल ही वो एकमात्र तरीका है जिससे कि वहाँ के जीवन में थोड़ी बहुत हरियाली आ सकती है। तो लेखक का अनुभव है जब वहाँ पर वो है तो एक दिन ऐसा हुआ कि वर्षा यहाँ की एक घटना है, एक सुखद संयोग है। हम काजा के डाक बंगले में सो रहे थे तो लगा कि कोई खिड़की खड़खड़ा रहा है। आधी रात का भी पिछला पहर है, इस समय कौन है? लैंप की लौ तेज की, खिड़की का एक पल्ला खोला तो तेज हवा का झोंका मुंह और हाथ को जैसे छीलने लगा। मैंने पल्ला भिड़ा दिया, उसकी आड़ से देखने लगा, देखा कि बारिश हो रही थी। मैं उसे देख नहीं रहा था, सुन रहा था। अंधेरा, ठंड और हवा का झोंका आ रहा था, जैसे बर्फ का अंश लिए तुषार जैसी बूंदें पड़ रही थीं, जैसे नगाड़े पर थाप पड़ रही थी, दुंगछेन को हवा बजा रही थी। महाशंख की ध्वनि घाटी में तैर रही थी। स्पीति की घाटी में वर्षा हो रही थी। कमरे में ठंड बढ़ रही थी। मैं बिस्तर में पड़ा पड़ा मालूम नहीं कब सो गया। सुबह उठा, चाय पीते पीते सुना कि स्पीति के लोग कह रहे हैं कि हमारी यात्रा शुभ है, स्पीति में बहुत दिनों के बाद बारिश हुई है। तो लेखक ने वहाँ के शब्द दुंगछेन का उपयोग किया है। तो एक स्थानीय वाद्य यंत्र है जिस जो नगाड़े जैसी ध्वनि निकालता है। तो वहाँ का जो मौसम है, वहाँ पर बारिश जो कम होती है वो एक घटना की तरह बारिश आती है और स्थानीय लोग किसी एक बाहरी को भी उसका कारण मान लेते हैं कि वो आया है तो बारिश हुई है। तो इस प्रकार से एक एक सरल समाज है, एक सहज समाज है जो अभावों में जीता है और अपने विश्वास में, अपने सोच में वो किसी को भी अपने साथ मिलाने के लिए, अपनाने के लिए तैयार रहता है। इसमें ऐसे पाठ के भीतर शब्द आए हैं, लेखक ने इस्तेमाल किए हैं। अगर आप ध्यान दें तो कुछ ऐसे शब्द हैं जो आपको पढ़ते समय लगेंगे कि ये शायद हमारे सामान्य बोलचाल की भाषा के शब्द नहीं हैं। कुछ तो लेखक के ऐसे शब्द हैं, क्योंकि लेखक एक एक प्रोफेसर हैं तो उनकी एक भाषा थोड़ी सी ऐसी होगी जो रचनात्मक संदर्भों में इस्तेमाल होती है, जो आम विद्यार्थी के लिए उस रूप में सहज नहीं है, उसकी बोलचाल में वो सम्मिलित नहीं है। जैसे अलंग शब्द का इस्तेमाल किया है तो जिसे हम पार नहीं कर सकते हैं उसे हम अलंग कहते हैं। स्वायत्त शब्द है, जब हम बात कर रहे थे स्पीति की, काजा की बात कर रहे थे, स्वायत्त शब्द का इस्तेमाल हुआ। तो इसका मतलब है कि जो अपने आप में स्वतंत्र हो, उसके ऊपर किसी का शासन नहीं हो। इसी प्रकार से आपने देखा हरकारा शब्द आया था। हरकारा क्या होता है? तो जो जवानी संदेश पहुंचाते थे, हम आधुनिक भाषा में डाकिया, डाकिया जो है वो हरकारे का जो है आधुनिक रूप मान सकते हैं। जब पहले राजा महाराजा संदेश भेजने के लिए हरकारा एक एक जो है सेवा करने वाले लोग होते थे, उनका इस्तेमाल करते थे। एक पेड़ का नाम आया है चांगमा, वो उस इलाके में पेड़ है, स्थानीय भाषा में उसे चांगमा कहते हैं। रेगुलेशन शब्द आपने इस पाठ में रेखांकित किया होगा। तो जो नियम है, कानून है, उन उनके लिए जो व्यवहारिक कानून होते हैं उस उसके लिए रेगुलेशन शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। निर्वाण शब्द आया है, यानी कि जीवन के चक्र से पार जाने की स्थिति जो होती है, बौद्ध दर्शन में ये एक विशेष इसका महत्व है। तो चूँकि बौद्ध मत से बहुत ज़्यादा प्रभावित भी रहे, जुड़े हुए रहे, जिस स्थान की यात्रा की वहाँ भी बौद्ध मत का असर है, वहाँ पर बूढ़े लामाओं की चर्चा है। तो ऐसे में निर्वाण शब्द जो है वो एक बौद्ध विमर्श का शब्द भी लेखक ने इस्तेमाल किया है। आप देखिए तो इसमें ऐसे बहुत सारे शब्द आए हैं जो आ, हमारी संस्कृत से आए हैं। आर्तनाद है, जो है संहार है, पावस है, लालित्य शब्द आया है, संवेदन है। तो इस प्रकार के शब्दों को लेते हैं और उसे बोलचाल की भाषा में इस्तेमाल करते हैं। ये पाठ जो है, पाठ के शुरुआत में दो पंक्तियां कृष्णनाथ ने लिखी हैं और लिखा है, चलते चलते अंत नहीं, अंत बिना छुटकारा नहीं, इसलिए तपस है, धुआं है, यानी इच्छा है जान लेने की, पहचान लेने की, लद्दाख में राग विराग। तो इस तरीके से जानने की इच्छा, ये सबसे ऊपर इस बात को लेखक रखता है और उससे वो एक आत्मीय संवाद स्थापित करता है उस स्थान और अपने साथ और अपने पाठकों के साथ। उम्मीद है पाठ पढ़कर आप भी विभिन्न स्थानों की यात्रा करने के लिए प्रेरित होंगे और इस पाठ के दिए गए प्रश्नों को आसानी से हल कर सकेंगे। धन्यवाद।